हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है स्कोप Educational चैनल में। आज हम पढ़ेंगे छंद। कविता के रचना विधान को छंद कहते हैं। छंद कविता का व्याकरण है, आवश्यक अंग है। छंद का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। ऋषि पिंगल ने छंद का उल्लेख ऋग्वेद में किया है, इसलिए छंद को पिंगल नाम से भी जाना जाता है। मात्रा या वर्ण की गणना या क्रम के आधार पर जहाँ काव्य की रचना होती है, वहाँ छंद होता है। छंद की परिभाषा, वर्णों की संख्या एवं क्रम, मात्राओं की गणना तथा यति गति से संबंध नियोजित काव्य रचना को छंद कहते हैं। छंद के अंग, चरण या पद, वर्ण, मात्रा, यति, गति, तुक, गण।